नमस्कार, इन खबर में आपका स्वागत है। Kanpur Encounter में सीओ समेत आठ पुलिसकर्मियों के शहीद होने के बाद गुस्से में लाल UP Police ने एक एक करके मास्टरमाइंड विकास दुबे समेत छह को चटका दिया है। मुठभेड़ में मारे गए चार गिरफ्तार हुए हैं। अभी गिरफ्तारियों का सिलसिला चल रहा है, लेकिन इस बीच जो खबरें आ रही है उसमें ये जान करके आपको ताजुब होगा कि पुलिस ने हड़बड़ी में कई गड़बड़ियां कर दी है। सबसे पहले तो हमीरपुर में मुठभेड़ में मारे गए अमर दुबे की पत्नी खुशी दुबे को पुलिस ने जल्दीबाजी में गिरफ्तार किया, जबकि उस लड़की को घर में आए हुए तीन दिन हुए थे और उसको घर के बारे में और लोगों के बारे में ठीक से पता भी नहीं था। वो रोती रही, गिड़गिड़ाती रही, बताती रही, लेकिन पुलिस ने उसकी एक नहीं सुनी। अब कह रही है कि सीआरपीसी की धारा 169 की कार्रवाई करके हम उसको बाहर निकाल रहे हैं। दूसरी गड़बड़ी उससे भी बड़ी आई है, अब तो पुलिस इसे लौटा भी नहीं सकती, और वो ये है कि 9 जुलाई को जो दो बदमाश मारे गए थे, एक बउआ दुबे इटावा में और दूसरा जो मारा गया था वो कानपुर में कार्तिकेय उर्फ प्रभात मिश्र। प्रभात जो है फरीदाबाद में विकास दुबे के साथ उसके रिश्तेदार श्रवण व अंकुर के यहाँ रुका था और कहा यह गया कि जिस दिन कानपुर के बिकरू गांव में एनकाउंटर हुआ प्रभात मिश्रा भी मौजूद था। लेकिन अब जो बात निकल करके आ रही है कि उसकी उम्र महज 16 साल थी। आप आधार कार्ड में उसकी जो उम्र दर्ज है उसमें देखेंगे और चेहरे से भी पता चल रहा है जिस दिन मुठभेड़ हुई थी उसी दिन से ये सवाल उठ रहा है कि इस लड़के को क्यों मारा गया। एनकाउंटर से पहले उसकी आखिरी बार अपनी बहन से बातचीत हुई थी, तब वह बोला था कि नाम नहीं लूँगा, जो भी है जहां भी है सब ठीक है। इसके बाद फ़ोन कट गया था। पुलिस का दावा है कि जब वो उसको लेकर के फरीदाबाद से आ रही थी, पनकी क्षेत्र में गाड़ी पंचर हो गई थी। इसी दौरान प्रभात जो है एक दरोगा की पिस्टल लूट करके भागने लगा था। पीछा करने पर पुलिस पे गोली चलाई थी, जवाबी कार्रवाई में वो मारा गया था। अब जो जानकारी सामने आई है उसके मुताबिक वो महज 16 साल का था। उसकी दसवीं की मार्कशीट और आधार कार्ड से पता चला है कि उसकी जन्मतिथि 27 मई 2004 है। प्रभात पढ़ाई में भी अव्वल था, उसे ए ग्रेड मिली हुई थी। हिंदी में 82, अंग्रेजी में 83 नंबर थे। परिवार वालों ने बताया कि उसको कक्षा में इसी तरह से नंबर ले आता था। लोगों ने उसके व्यवहार की भी तारीफ की है। जिसने प्रभात के वारदात में शामिल होने की सूचना सुनी वो दंग रह गया था, क्योंकि वो सोच ही नहीं सकता था कि 16 साल का लड़का और वो भी पुलिस पे गोली चलाते हुए उन्हें भून देगा। प्रभात के ऊपर एक भी आपराधिक मामला दर्ज नहीं था। इस बीच मामले से जुड़ी एक और खबर आ रही है कि अब एसएसपी ने इस मामले को की जांच जो है इंस्पेक्टर ददिबल तिवारी को सौंप दी है। अभी यह जांच जो है नवाबगंज के इंस्पेक्टर रमाकांत पचौरी के पास थी, जो कि गैंगस्टर विकास दुबे के साथ हुई मुठभेड़ में घायल हो गए थे और वो चूंकि इस मामले में पार्टी भी थे इसलिए जांच बदली गई है। लेकिन असल सवाल ये है कि प्रभात का कसूर क्या था, क्यों उसे मारा? क्या पुलिस को पता नहीं था कि ये नाबालिग है? अब उसकी ज़िंदगी लौटा करके कौन देगा? क्या वो शामिल था गोली चलाने में? अब देखते हैं कि पुलिस इसका क्या जवाब देती है। खुशी के मामले में तो उसने ये जवाब दिया कि एक सौ उनहत्तर की कार्रवाई करके उसको बाहर ले आ रहे हैं, लेकिन प्रभात के मामले में क्या जवाब देगी, इंतजार रहेगा। तो आप ऐसी खबरों के लिए देखते रहिए हमारा digital channel InKhabar. Thank you.
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।